Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Welcome to my YouTube channels Education Hub. और पिछले क्लास में हम algebra का टाइप वन, आज मैं algebra का टाइप टू कर रहा हूँ। तो टाइप टू कहता है कि if x square plus one बटे एक्स स्क्वायर बराबर के हो, यानी क्वेश्चन का फॉर्मेट अगर एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर बराबर के हो तो इससे दो क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी है। वो दो क्वेश्चन कौन-कौन है? पहला क्वेश्चन है कि अगर x plus one by x बराबर वाट कहे, और दूसरा है x minus one बटे एक्स बराबर वाट कहे। कब? टाइप टू में है कि जब एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे x square equal to के हो तो इससे दो क्वेश्चन बनने की पॉसिबिलिटी है। पहला ये क्वेश्चन है x प्लस वन बटे एक्स बराबर वाट, और दूसरा क्वेश्चन है x माइनस वन बटे एक्स बराबर वाट। हम डायरेक्ट फार्मूला भी यहाँ लिखे हैं शॉर्ट ट्रिक में कि जब x plus one बटे एक्स कहे निकालने के लिए तो इसको आप डायरेक्ट लिख सकते हैं plus minus root under k plus two, और जब x minus one बटे एक्स पूछे तो इसका फार्मूला लिख सकते हैं plus minus root under x k minus two. ठीक है, चलते हैं अब क्वेश्चन पे। तो क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे x square equal to twenty seven. ठीक है, तो जैसे कि हम अभी फॉर्मेट बताए थे कि एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे x square equal to के, यानी अगर हम कंपेरिजन करते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर बराबर के को इससे, तो के का वैल्यू कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। के का वैल्यू कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। और हम बताए थे कि इससे दो क्वेश्चन पॉसिबिलिटी है बनने का, तो इससे दो क्वेश्चन क्या-क्या बनेगा। एक बनेगा x plus one बटे एक्स इक्वल टू what, और दूसरा क्वेश्चन बनेगा x minus one बटे एक्स इक्वल टू what. ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है x plus one बटे एक्स फाइंड करना है। तो इसका फार्मूला हम बताए थे कि x plus one बटे x equal to plus minus root under k plus two. तो आप लिख सकते हैं x plus one बटे एक्स बराबर plus minus root under k plus two और k का वैल्यू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी सेवन। तो प्लस माइनस के के जगह पे क्या रख देंगे? ट्वेंटी सेवन प्लस टू। तो ट्वेंटी सेवन प्लस टू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी नाइन। तो रूट के अंडर ट्वेंटी नाइन ये हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, इसको आप लॉन्ग प्रोसेस से भी बना सकते हैं। आइए लॉन्ग प्रोसेस देखते हैं। तो टाइप ये क्वेश्चन नंबर ए का, क्वेश्चन नंबर ए का टाइप वन और ये टाइप टू देखते हैं। ये तो शॉर्ट ट्रिक हो गया, आप इसे लॉन्ग ट्रिक में भी बना सकते हैं, लॉन्ग लो में बना सकते हैं। तो <clears throat> x plus one बटे एक्स स्क्वायर बराबर फार्मूला आप जानते हैं क्या होता है, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे x square plus two a और बी होता है। ठीक है, तो चूँकि ये तो दोनों कट जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो टू ही बचेगा। ठीक है, तो x plus one बटे एक्स स्क्वायर इक्वल टू, और चूँकि हम जान रहे हैं कि क्वेश्चन में दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर का वैल्यू ट्वेंटी सेवन, तो आप यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लिख सकते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर की जगह पे ट्वेंटी सेवन लिख सकते हैं और प्लस टू, तो ट्वेंटी सेवन प्लस टू कितना हो जाएगा? ट्वेंटी नाइन। और इधर स्क्वायर है तो इधर स्क्वायर है तो इधर क्या चला जाएगा? रूट चला जाएगा। इधर स्क्वायर है तो इधर रूट चला जाएगा। ठीक है, तो इधर रूट आ जाएगा, तो x plus one बटा एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? Plus minus root twenty nine. यहाँ भी कितना आंसर आया था? ट्वेंटी नाइन, और यहाँ भी कितना आया? ट्वेंटी नाइन। आप चाहे तो टाइप वन से बना सकते हैं और चाहे तो टाइप टू से बना सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर बी पे। तो क्वेश्चन नंबर बी क्या कह रहा है? एक्स माइनस वन बटे एक्स बराबर वाट, और इसका फार्मूला हम बताए थे plus minus root k minus two.
तो यहाँ पर x minus one बटे एक्स को लिख सकते हैं plus minus root k minus two, और k का वैल्यू हम बताए थे, k का वैल्यू कितना, ट्वेंटी सेवन। तो आप k का वैल्यू ट्वेंटी सेवन यहाँ पर पुट कर सकते हैं। वैल्यू ऑफ k कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन माइनस टू, तो ट्वेंटी सेवन माइनस टू कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का रूट कितना हो जाएगा, फाइव। और आप इस क्वेश्चन को एक और तरीके से बना सकते हैं, लॉन्ग से। ये तो शॉर्ट ट्रिक हो गया, आप लॉन्ग ट्रिक से भी बना सकते हैं। तो लॉन्ग से कैसे बनाएंगे, आइए देखते हैं। X minus one बटे एक्स स्क्वायर यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसका सूत्र होता है a square plus b square minus two a b. तो टू लिखा हुआ है, ए इंटू बी, ठीक। तो फिर एक्स एक्स कैंसिल ही हो जाएगा, तो बचेगा कितना, एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर माइनस टू। तो x minus one बटे एक्स स्क्वायर बराबर, और इसका वैल्यू हम जानते हैं, इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू है ट्वेंटी सेवन, कितना है, ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन हम क्या करेंगे, पुट कर देंगे, हम माइनस टू, तो ट्वेंटी सेवन में से टू जाएगा तो कितना बचेगा, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का रूट कितना हो जाएगा, फाइव, ठीक। तो ये टाइप वन हो गया और ये टाइप टू हो गया। आंसर कितना आ गया, plus minus root five, plus minus root five. तो इससे रिलेटेड हम तीन क्वेश्चन लिखे हैं। ये तीन क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख कर, पहला क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर प्लस वन बटे एक्स स्क्वायर बराबर इलेवन, तो एक्स प्लस वन बटे एक्स बराबर वाट और एक्स माइनस वन बटे एक्स बराबर वाट। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करके आप कमेंट बॉक्स में आंसर लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ताकि मैं अगले वीडियो लेकर आपके सामने आए। धन्यवाद।